अस्सलाम वालेकुम बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Exercise 1.2 को। इसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस। सबसे पहली टाइप है हमारे पास रो मैट्रिक्स। ऐसा मैट्रिक्स जिसमें सिर्फ एक रो हो उसे हम कहते हैं रो मैट्रिक्स। इसकी एग्जांपल है हमारे पास m equal to two minus one seven brackets में पुट है और इसे हम रो मैट्रिक्स कहेंगे। इसका ऑर्डर होगा one by three. Next type है हमारे पास कॉलम मैट्रिक्स। ये ऐसा मैट्रिक्स होता है जिसमें सिर्फ वन कॉलम हो। ये हमारे पास टू कॉलम्स हैं नीचे m equal to one two और थ्री फोर। ये हमारे पास ऑर्डर है टू बाई टू। ऑर्डर मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि हम ऑर्डर को कैसे लिखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो टाइप है वो है रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। ऐसा मैट्रिक्स जिसमें रोज़ के नंबर कॉलम के नंबर्स के इक्वल ना हो उसे हम कहते हैं रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। जैसे कि अब आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास एग्जांपल है A is equal to one one two two one three, यानी कि इसका ऑर्डर क्या है, हमारे पास थ्री रोज़ हैं और टू कॉलम्स हैं, ये इक्वल नहीं है तो इसे हम कहेंगे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। और स्क्वायर मैट्रिक्स है हमारे पास नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट टाइप। इसमें है नंबर ऑफ रोज़ इक्वल हो नंबर ऑफ कॉलम्स के। इसमें आप देख रहे हैं नंबर ऑफ रोज़ कॉलम के इक्वल है, ऑर्डर से हमें पता चल जाता है कि रोज़ कॉलम के इक्वल हैं या नहीं है। नेक्स्ट टाइप है हमारे पास नल और ज़ीरो मैट्रिक्स। ऐसा मैट्रिक्स जिसमें सारी आइडेंटिटीज, सारी एंट्रीज ज़ीरो हों उसे हम कहते हैं नल और ज़ीरो मैट्रिक्स। इसके नेम से शो हो रहा है कि ये क्यों नल और ज़ीरो मैट्रिक्स है, क्योंकि इसकी सारी एंट्रीज ज़ीरो होती हैं, लेकिन इसका ऑर्डर वैसे ही हम लिखेंगे जैसे हम बाकी मैट्रिक्स इसका लिखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स। इसमें हम इंटरचेंज करते हैं, यानी जो रोज़ होती हैं उन्हें कॉलम्स में लिख देते हैं और जो कॉलम्स होते हैं उन्हें रो में लिख देते हैं। जैसे हमारे पास नीचे एग्जांपल है, आप देख रहे हैं हमारे पास वन टू थ्री रो में है, हम इसे कॉलम में नेक्स्ट ट्रांसपोज लेंगे तो लिख देंगे वन टू थ्री कॉलम में था, नीचे हमने इसे रो में था, इसे नीचे हमने कॉलम में लिख दिया है और ऑर्डर जो होगा वो हमारे पास वैसे ही रहेगा। नेक्स्ट है हमारे पास negative of matrix. A matrix को हम नेगेटिव मैट्रिक्स तब कहेंगे जब उसकी तमाम एंट्रीज़ के साइन हम चेंज कर देंगे, तब हमारे पास नेगेटिव ए आएगा। जैसे कि अब नीचे आप एग्जांपल देख रहे हैं, ए में हमारे पास सारी एंट्रीज पॉजिटिव में है सवाए माइनस टू के, इसके साथ हमारा माइनस लगा हुआ है। जब हम इसका नेगेटिव लेंगे तो अंदर सारी जो एंट्रीज हैं उनके साइन चेंज कर देंगे, यानी minus plus minus minus plus minus और टू के साथ माइनस माइनस प्लस आ जाएगा, बाकी जो हैं उनके साइन हम चेंज कर देंगे। नेक्स्ट हमारे पास जो मैट्रिक्स की टाइप है वो है सिमेट्रिक मैट्रिक्स।
सिमेट्रिक Matrix ऐसे Matrix को कहते हैं जो Matrix खुद ही अपने ट्रांसपोज के इक्वल हो। यानी कि अगर हमारे पास ए Matrix है तो ए Matrix उसके अपने ही ट्रांसपोज के इक्वल हो तो हम इसे कहेंगे सिमेट्रिक Matrix. आप लोगों ने याद रखना है कि हम स्क्वायर Matrix को सिमेट्रिक Matrix कहते हैं। इसकी एग्जांपल आप देखें, <clears throat> हमारे पास जो Matrix दिया हुआ है, जब हम इसका ट्रांसपोज लेंगे तो ये वही रहेगा जो एक स्क्वायर Matrix था। जब इसका ट्रांसपोज लेंगे तब भी इसमें वही वाली एंट्रीज उसी उसी पोजीशंस पे हैं। That's why हम इसे कहेंगे सिमेट्रिक Matrix. नेक्स्ट हमारे पास है skew symmetric Matrix. Square Matrix A को हम तब स्क्यू सिमेट्रिक कहेंगे जब ए का ट्रांसपोज नेगेटिव ए के इक्वल हो। तो आप नीचे एग्जांपल देखें, हमने ए का ट्रांसपोज लिया है, ट्रांसपोज लेने के बाद जब हम नेगेटिव लिया है उसका तो ये सेम हो गया है, यानी ट्रांसपोज और नेगेटिव ए जब सेम हो जाएगा तो हम इसे क्या कहेंगे, स्क्यू Matrix है हमारे पास। नेक्स्ट इसमें हम बताएंगे कि स्क्वायर Matrix ए तब डायगोनल कहलाएगा जब इसकी कोई एक डायगोनल एंट्री ना ज़ीरो ना हो और बाकी जो नॉन डायगोनल एंट्रीज़ हैं वो ज़ीरो हों। यानी आप नीचे एग्जांपल में देखें तो यहाँ पे हमारे पास वन टू थ्री जिस सीक्वेंस में लिखा हुआ है ये नॉन ज़ीरो हैं, यानी डायगोनल एंट्रीज नॉन ज़ीरो हैं और जो नॉन डायगोनल एंट्रीज़ हैं वो बाकी वो ज़ीरो हैं। इसका ऑर्डर है हमारे पास थ्री बाई थ्री। नेक्स्ट हमारे पास है स्केलर Matrix. स्केलर Matrix ऐसे Matrix को कहते हैं, ऐसा डायगोनल Matrix स्केलर Matrix कहलाएगा जिसकी तमाम डायगोनल एंट्रीज जो हैं वो या तो सेम हो या फिर नॉन ज़ीरो हो। जैसे कि अब आप देख रहे हैं के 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 डायगोनल एंट्रीज में आ रहा है और बाकी जो सारे हैं वो ज़ीरो हैं। या तो ये सेम हो या ये भी ज़ीरो हो तो हम इसे कहेंगे स्केलर Matrix. नेक्स्ट है हमारे पास आइडेंटिटी Matrix. आइडेंटिटी Matrix को हम यूनिट Matrix भी कहते हैं और डायगोनल Matrix को डायगोनल Matrix आइडेंटिटी Matrix तब कहलाएगा जब उसकी तमाम डायगोनल एंट्रीज वन के इक्वल हों और इसे हम डिनोट करते हैं आई से। आगे आपके पास एग्जाम्पल है। तो बच्चों आप लोगों ने याद रखनी है ये बात कि स्केलर Matrix और आइडेंटिटी Matrix ये डायगोनल हो सकते हैं, लेकिन हर डायगोनल Matrix आइडेंटिटी और स्केलर नहीं हो सकता। तो ये आप लोगों की थी वीडियो जिसमें हमने <clears throat> डिस्कस की डेफिनेशंस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में कोई इशू है तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं आपकी हेल्प कर सकूं। Thank you, अल्लाह हाफिज़।